नमस्कार, Haryana News देख रही हैं आप, मैं हूं आपके साथ साधना बत्रा। हमारे इस खास कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। तो आज अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस है। इसी कार्यक्रम में आपको बताएंगे कि योग किस प्रकार से किया जाता है, योग के लाभ क्या हैं। तो हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मीनाक्षी फिटनेस क्लब से मीनाक्षी, जो करीब 11 साल से योगा करवा रही हैं, जो आपको बताएंगी कि योग के लाभ क्या हैं। जी ना मीनाक्षी जी।
सभी को नमस्कार और अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की बहुत सी शुभकामनाएं। आज योगा डे है। आप सभी इस दिन में जानते हैं कि योग आप सभी के लिए कितना ज़रूरी हो गया है। हर दिन आपके लिए कुछ समय अपने लिए निकालना, बीमारियों से दूर रहना और अपने शरीर को तंदुरुस्त स्वस्थ रखना। आज मैं आपको इस योगा दिवस पर कुछ योगा के फॉर्म सब बताने जा रही हूँ और मैं चाहूंगी सभी इन्हें देखें, कुछ मेरे साथ चलें तो कुछ देखकर कुछ सीखें। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी को चाहूंगी कि आप जब भी हर दिन में अपने लिए योग का जब समय निकालें तो इस तरह कुछ अपने पैरों को चलाना शुरू करें, ताकि जब आप आगे बढ़े आपका शरीर, ये मैं हर उम्र के लिए बता रही हूँ, बच्चे, बूढ़े और जवान, मैं सबको लेकर चलूंगी, आपको समझाऊंगी कि थोड़ी देर का समय आपने किस तरह अपने लिए निकालना है।
बिल्कुल।
जिनके घुटने नहीं चलते, जो जिनकी उम्र उस पड़ाव पर है कि वो नहीं कूद सकती हैं लेकिन वो योग करना चाहती हैं, तो इस तरह आपने अपने शरीर को थोड़ा बहुत चलाना है। अब मैं आप सभी को सूर्य नमस्कार कराने जा रही हूँ। तो जो चल फिर नहीं सकते हैं वो बैठकर भी सूर्य नमस्कार कर सकते हैं, और जो आ, सीखना चाहते हैं, जो करना चाहते हैं, वो एक बार मेरे साथ चलिए, मैं आपको इसके फायदे बताने जा रही हूँ। सूर्य नमस्कार में आप इस पूरे सूर्य नमस्कार के साथ आप बहुत सी एक्सरसाइजेस को एक साथ कर लेंगे।
हम्म, बिल्कुल
तो यहाँ पर आपने इस तरह दोनों हाथों को रखा और अपनी राइट लेग को पीछे लेकर गए, यहां से फिर अपनी लेफ्ट लेग को पीछे लेकर गए। जितना मैं जानती हूँ आप सभी सूर्य नमस्कार को जानते होंगे, लेकिन फिर भी आप मेरे साथ इसे और अच्छे से करिए।
बिल्कुल।
ये आपको मैं करा रही हूँ वज्र ये भुजंगासन।
बिल्कुल मीनाक्षी जी, अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं क्योंकि देखिए तमाम जो बीमारियां हैं वो हमारे जीवन में हैं, तो ऐसे में तमाम जो बुजुर्ग हैं, तमाम जो युवा हैं, उनके लिए योग कितना लाभदायक है?
पहले मैं चाहूंगी आप इसे पूरे करके आप सभी को हर दिन में योग का समय निकालकर अपने शरीर को बीमारियों से दूर रखना है। और वो समय जरूरी नहीं आप एक घंटा निकालें, अगर आप 20 मिनट भी निकालते हैं तो वो भी आपके लिए बहुत है अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए।
बिल्कुल मीनाक्षी जी, अब सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं कि जो तमाम आसन हैं, आठ आसन हैं, तो सबसे पहले एक एक करके तमाम दर्शकों को बताइए, क्योंकि खास कार्यक्रम में हमारे साथ जो जितने भी जो लोग हैं वो देख रहे हैं, तो सबसे पहले आप बताइए कि पहला आसन कौन सा है और इसके लाभ क्या हैं।
सबसे पहले तो देखिए आप सभी इस टाइम हम जब बात भी कर रहे हैं, आप वज्र आसन में बैठ रहे हैं, जिनकी खाने की पाचन शक्ति अच्छी नहीं है, जिन्हें खाया पिया तो वो इस वज्र आसन में बैठे सबसे पहले।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
अब उसके बाद मैं आपको बहुत ही बेसिक से बताने जा रही हूँ। आप जिनके घुटने ठीक नहीं है वो पैरों को ऐसे करके बैठे और या लेग्स को ऐसे फोल्ड करके बैठे, आप अगर कर सकते हैं तो सबसे पहले सर्वोपरि आपको एक आ, मैं अनुलोम विलोम बताने जा रही हूँ जो हर उम्र के पड़ाव में आपको करना है।
हम्म।
जिनका बीपी बहुत सालों पुराना है, 12 साल 13 साल पुराना बीपी है, जिन्हें शुगर है, जिन्हें अस्थमा है, जिन्हें स्ट्रेस है, जिन्हें डिप्रेशन है, जिन्हें एंजाइटी है, जो नाम दे दिया गया अपने एक पूरे दिन में कि एंजाइटी हो रहा है, स्ट्रेस हो रहा है, डिप्रेशन हो रहा है, तो आपको सिर्फ अनुलोम विलोम पीसीओडी,
हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, आजकल महिलाओं में तो पीसीओडी की समस्या भी है, जो जिसके कारण तमाम महिलाएं परेशान भी हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, ये पीसीओडी की बीमारी को भी जैसे उठाया गया, तो सबसे पहले आपने दो मिनट का समय अनुलोम विलोम में लगाना है।
हम्म। हम्म।
किस तरह आपने ये अपने राइट साइड इस तरह बंद किया, लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस लंबी ली और फिर लेफ्ट साइड को बंद करते हुए आपने एक्सहेल किया। बिल्कुल इसी तरह फिर से इनहेल, जहां आप एक्सहेल कर रहे हैं उसी तरफ आपने इनहेल। यहाँ पहली और आखिरी एक बात का ध्यान रखिएगा, जब आप इसे खत्म करेंगे अनुलोम विलोम तो आपको लेफ्ट नॉस्ट्रल से खत्म करना है।
जी। हम्म।
ये पहला मैंने आपको बताया, सिर्फ और सिर्फ दो मिनट देने हैं, आपका सालों सालों पुराना आपका ये बीपी ये सब बिल्कुल आपको चार से पांच दिन में बदलाव लगने लगेगा, अरे सिर्फ दो मिनट से।
हम्म। बिल्कुल।
अब आगे मैं आपको दूसरा प्राणायाम बताने जा रही हूँ, कपालभाति, जिसे आप बैठकर देखिए। सिर्फ आपको अपनी सांसों को बाहर छोड़ना है। सारी बीमारियां आपके पेट से ही शुरू होती हैं, आपके खान पान की आदतों के कारण ही होती हैं। तो सबसे पहले उसे ठीक करने के लिए ये कपालभाति का आपको करिए।
हम्म।
और एक नहीं अनगिनत जो पीसीओडी आपको, जैसे एक लड़की जवान होना, उसका एक उम्र का एक पड़ाव आना, एक ही नाम पहला दे दिया जाता है पीसीओडी।
बिल्कुल। हम्म। पीसीओडी, बिल्कुल। हम्म।
उन्हें नाम, उन्हें कुछ नहीं पता, बस एक डर और खौफ में जी रहे कि मुझे पीसीओडी हो गया और मुझे पीसीओडी हो गया।
हम्म।
आपको सिर्फ ये कपालभाति करना है और जो जो मैं आपको बताती जा रही हूँ वो वो करते चले जाना है। और कितनी मिनट, सिर्फ सात मिनट करना है। बीपी की दिक्कत है, यही आपको पांच मिनट और देने हैं। दो मिनट आपने अनुलोम विलोम दिए और इसे किया। जिन्हें कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी है, वो भी सिर्फ कपालभाति को करें।
हम्म।
जिन्हें आपको पेट से रिलेट कोई भी, आपके यूट्रस, ओवरी, आपको कोई भी दिक्कत है, आप कपालभाति करेंगे।
हम्म।
बिल्कुल मीनाक्षी जी, आप यहाँ पर आई और देखिए, क्योंकि तमाम दर्शक हमारे इस खास कार्यक्रम को देख भी रहे हैं, तो तमाम युवाओं के लिए बताइए, क्योंकि आजकल वक्त बिल्कुल कम रहता है, तो ऐसे में कौन-कौन से आसन हैं जो कम वक्त में आसानी से किए जा सकते हैं?
जैसा मैंने बिल्कुल अभी आपको बताया, पहले मैंने अनुलोम विलोम बताया आपको, अभी मैंने कपालभाति करना बताया।
हम्म।
यहाँ पर मैं आप सभी, इनका सवाल था कि जो आप बिल्कुल ऐसा चाहते हैं कि कम समय में आप ज्यादा से ज्यादा कर सके, सबसे पहले तो आपने सूर्य नमस्कार को आप ज्यादा से ज्यादा करिए।
बिल्कुल। हम्म।
अब मैं यहाँ पर आ, कुछ बीमारियों को भी उठाते हुए मैं यहाँ पर जिन्हें डायबिटीज है उनके लिए कराने जा रही हूँ, जिसके लिए फिर से जो ये आप घुटनों पर ऐसे बैठ सकते हैं बैठे, मैं आप सबको मंडूक आसन कराने जा रही हूँ।
हाँ, बिल्कुल। हम्म।
मंडूक आसन करने के लिए सबसे पहले आप लंबी सांस लेंगे, इनहेल,
हम्म।
सांसों को छोड़ा, नाभि वाले हिस्से को आपने अंदर दबाव दिया और इस तरह हाथों का दबाव देकर आप आगे की तरफ झुक गए।
हम्म।
इसमें नीचे झुकने पर सवाल आता है कि हम सांस लेते रहें, छोड़ते रहें या लेकर रखें। आपने नॉर्मल इनहेल और एक्सहेल सांसों पर रहना है। इस तरह आपकी शुगर, आपके डायबिटीज, जिसके कारण आपकी किडनीज का फेल होना, फिर डायलिसिस पर आ जाना, इस लेवल तक पहुंचने से पहले है कि आप इसी पर शुरू हो जाएं।
हम्म।
अब मैं आप सभी को आपके थायराइड के लिए कराने जा रही हूँ कि आपको थायराइड हो गया, आपका गला यहाँ तक फूल कर ये आ गया है, ये सब आपको हो रहा है, आप तो उसके लिए आपको क्या करना है, उज्जयी प्राणायाम करना है।
हम्म। हम्म।
उज्जयी, आपको सबसे पहले गले से आवाज कैसे, अब मैं यहाँ आपको बताती हूँ कि मैंने क्या कराया। आपने गले से आवाज निकालनी है और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल करना है। तो गले से आवाज निकालकर बिल्कुल इसी तरह आपने सूर्य नमस्कार से शुरू किया, फिर आपने अनुलोम विलोम किया, दो मिनट दिए, पांच मिनट आपने कपाल भाती को दिए, फिर आपने दो मिनट मंडूक आसन को दिए और दो मिनट इसको दिए। तो इस तरह आप अपने आप को बीमारियों से दूर रख सकते हैं।
हम्म। अ, बिल्कुल मीनाक्षी जी, ऐसे में अब तमाम दर्शकों को ये भी बताइए कि बुजुर्गों के लिए, क्योंकि बुजुर्ग हैं तो कौन-कौन से आसन वो कर सकते हैं जो उनके शरीर के लिए लाभदायक हों?
सबसे पहले चाहे आप बुजुर्ग हैं, आप जवान हैं और बच्चे हैं, आपको शुरू तो इसी प्रोसेस से करना है।
हाँ। हम्म।
लेकिन बस यहाँ पर एक बात जो मैंने आपको बताया ना, ये प्रोसेस उनके था, आप देख रहे हैं कि मैं इस टाइम बैठी हुई हूँ तो बैठकर हर उम्र के कर सकते हैं, चाहे वो बुजुर्ग हैं वो जवान हैं।
हम्म।
हाँ, जो आप अच्छे से कूदना चाहते हैं, जैसे कि जब मैं अभी खड़े होकर आपको करा रही थी, तो जो कम उम्र के हैं वो उसको करें, और जिनकी उम्र ज्यादा है ये बैठने वाले इन्हीं प्राणायाम पे बिल्कुल इसी तरह आगे बढ़े और अपने हाथों को चलाएं। हाथों को आप इस तरह घुमाते रहिए। अब आपको और भी आसान चलाइए। देखिए, कहने को तो ये पुराने समय की बात है कि चक्की चलाइए कहा जाता था ना ये पुराने समय में, लेकिन ये चक्की आपके पेट की जो ये चक्की है ना, जो गोल गोल आपका है, ये पेट भी जाएगा और इससे के पेट की बीमारियां भी जाएंगी।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो पुराने समय में सही आपको चक्की चलाने को कहा गया था, जो चक्की अब बहुत बदल चुकी है आपकी। तो इस तरह बैठे बैठे जिनकी उम्र ज्यादा है वो इसे चलाते हुए। एक सवाल और, जिनके घुटनों में दर्द है वो अपने घुटनों के लिए इस तरह सिर्फ ये देखिए, दिखने में ऐसे लगता है अरे ये हम कर क्या रहे हैं, कुछ भी नहीं है, ऐसे लग रहा है ये क्या, हाँ ये
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि शरीर की चक्की तो खराब हो गई है, वक्त कम रहता है, तो ऐसे में ये जो चीजें हैं वो काफी लाभदायक है।
बहुत। तो यानी कि सिर्फ इतना करना ही, ये जो घुटनों में आपको कहते हैं ना आपकी ग्रीस खत्म हो चुकी है, अब आपका शरीर, आप कराइए ऑपरेशन कराइए, तो उस लेवल तक ना जाकर बैठकर इन प्राणायाम को करके और इसे अपने घुटनों को चला सकते हैं आप।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल मीनाक्षी जी, अब ये भी बताइए, क्योंकि देखिए आपने ये जिक्र खुद ही किया था कि यहाँ पर तमाम जो बुजुर्ग हैं वो बीमार भी रहते हैं, डायबिटीज की समस्या है और किसी की जोड़ों में भी दर्द रहता है, तो ऐसे में कौन से आसन कर सकते हैं वो?
जोड़ों के दर्द के लिए शायद मैं पहले ही आपके आगे सवाल का जवाब पहले ही दे देती हूँ, बट फिर भी चाहूंगी कि उसको और आगे आपको समझा सकूं।
हम्म। हम्म।
देखिए, सबसे पहले आप ये प्राणायाम कर रहे हैं, आज योग दिवस है, आपको, आपने सारे प्राणायाम किए, आसन किए, आप सब चल फिर रहे हैं, टहल रहे हैं, अपने लिए थोड़ा सा समय निकालिए।
हम्म।
जिनके घुटने खराब है वो चल फिर तो नहीं सकते, लेकिन बैठ कर आप कर रहे हैं। उसके साथ साथ आपको अपने खाने पीने की आदतों में भी बदलाव लाना है, इस बात को आप समझ जाइए।
हम्म।
पूरी तरीके से नहीं, जितना आपका शरीर साथ देता है। और आपको पता है कि आज के समय की जिस, जिस जगह आप रहते हैं, जिस माहौल में आप रहते हैं, आपको अपने खाने पीने की आदतों में बदलाव लाना है और इन्हें करना शुरू कर देना।
बिल्कुल।
अब बात आती है आपके जिनके कंधे जाम है, ये जो आपके कंधे पूरे सूजे हुए हैं, आप सिर्फ अपने ये सर्वाइकल का दर्द जिसे कहते हैं, तो पहले बहुत ही आसान तरीका, आपने गर्दन को चार बार इस तरह सीधे घुमाना है।
हम्म।
मैं आपको बहुत आसान तरीका बता रही हूँ। इसमें आंखें बंद और फिर इसे उल्टा घुमाना है। इसमें आंखें बंद इसलिए रखनी है कि आपका सिर घूमे नहीं। ये चार बार सीधे और आपने चार बार आपको इसको रिवर्स क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज किया। उसके बाद आपकी जो पीछे की नसें ये हैं, ये जाम हो गई हैं। आपने अपनी गर्दन को इस तरह कुछ देर चलाया, पांच से छह बार, और कुछ साइड इस साइड चलाया, तो आपका ये सर्वाइकल का जो पीछे का आपका ये कमर का ये गर्दन का ये आपका हिस्सा है जो नीचे कमर तक जा रहा है, इसमें बिल्कुल आपको आराम मिल जाएगा।
हम्म।
अब मैं यहाँ पर आजकल एक स्लिप डिस्क का भी है, मैं चाहूँ मैं आप कहें तो मैं बताऊं, मैं आप सभी को स्लिप डिस्क के लिए कुछ बताने जा रही हूँ।
बिल्कुल। हम्म, हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आपको अपनी कमर को चलाना है। देखिए ये किस तरह मैं आपको कमर का बता रही हूँ। देखिए कमर का हिस्सा जिसमें आप बेल्ट लगा के घूमते हैं और जिसे स्लिप डिस्क का नाम देते हैं, इस तरह आपने इस पोज को करना है।
हम्म। बिल्कुल।
बस ये कमर को चलाना। और अब सबसे एक आपको ना वो चाहिए कि, अ, रामबाण, और बस उसे करने के बाद मैं ठीक, तो ये बस। अब जिनके पैर नहीं चलते वो पैर नहीं उठा पाएंगे, तो जितने आपसे उठे आप ऐसे कर लेना, बस इतना कर लेना, और आप बिल्कुल जवान हैं, आपका शरीर बिल्कुल स्वस्थ है, तो आप ये होल्ड करिएगा, यहाँ पर रुकिएगा। फिर से वही आपने भुजंग आसन करना है, अपनी कमर को स्ट्रेच करना है। जब भी आप कुछ करेंगे, और ये शैशव आसन यानी कि बच्चों, शैशव आप समझ गए, चाइल्ड पोज, ये करने से तुम्हें आपको जरूर लगेगा कि शायद मेरी कमर नहीं, आपको अपने लिए समय निकालना और करना है, फिर देखिए चमत्कार की तरह आपका शरीर बदलने लग जाएगा।
बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल मीनाक्षी जी, आपने तमाम आसन भी बताई और अब तमाम दर्शकों को ये भी बताइए क्योंकि डाइटिंग में सबसे पहले ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आजकल के बच्चे फास्ट फ़ूड ज़्यादा खाते हैं, तो ऐसे में तमाम जो बच्चे बीमार भी होते हैं, तो तमाम जो दर्शक हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं उनको भी बताइए कि डाइटिंग में क्या क्या फॉलो करना चाहिए और क्या क्या नहीं खाने चाहिए और योग करने से पहले क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए।
ठीक है, मैं आपको बड़ा शॉर्टकट बताऊंगी और बड़ी रियलिटी से बताऊंगी। सबसे पहले सुबह उठ के खाली पेट आपको पानी पीना है, ताकि रात का खाना जो आपको, मैं आपको एक रूटीन बता देती हूँ बड़ी छोटी सी, उसके बाद भी कुछ उसको एक्सप्लेन करूंगी आपको।
बिल्कुल।
सुबह उठकर सिर्फ खाली पेट ना चाय पीनी है, कुछ जो दवाइयों पर भी है कि सुबह उठते ही बीपी की दवाई खा के मेरा दिनचर्या शुरू होएगी। खाली पेट उठते ही सबसे पहले आपने पानी पीना है।
हम्म।
उसके बाद आप कोशिश करिए, जो मैं ये बहुत पुराने समय पे लूँ तो आप लोग ये ओट्स इसको नहीं प्रेफर करते थे कि नहीं ये सब क्या होता है। बस आप हल्का खाना खाइए, तला हुआ कम खाइए, ये सब आपको पता है, लेकिन फिर भी आप कम खाइए।
हम्म।
और अगर आप कुछ वो जानना चाहते हैं ना कि एक, एक बात बताइए जो मेरे दिमाग में काम कर जाए, तो वो कि जैसे जैसे सूरज ढलने लगे, जैसे जैसे सूरज ढलने लगे, रात होने लगे, वैसे वैसे खाना खाना बंद करना है, क्योंकि हमारे शरीर की जो पाचन शक्ति, जो खाने की ताकत है वो कम हो जाती है।
हम्म।
उम्र चाहे आपकी 9 साल की होगी और चाहे 90 साल की होगी, तो आप उस तरह, मैं तो इतना कहूंगी कि आप सब कुछ छोड़ तो नहीं सकते, उसके लिए आपको एक गुरु की जरूरत है जो आपको रास्ता दिखाए।
बिल्कुल।
लेकिन अगर आप खुद कुछ करना चाहते हैं तो पहला रास्ता ये कि सूरज ढले तो खाना खाना शुरू करें, और जब सूरज ढलने लगे तो खाना खाना बंद करें, ताकि आप सुबह उठे तो तंदुरुस्त उठे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि तमाम पहले के जो बुजुर्ग हैं वो भी यही कहा करते थे कि खाना जो है वो सात बजे या फिर आठ बजे के करीब, उससे पहले भी आप खा सकते हैं। हम्म बिल्कुल।
आप जितनी जल्दी अपना खाना बंद करेंगे ना तो आप दिन में कितना भी खा रहे हैं आप बड़े समझ जाएंगे, लेकिन अगर आप रात को इस तरह खाएंगे तो आप उस चीजों पर अपने शरीर पर नहीं रख पाएंगे।
बिल्कुल।
तो मेरा आपको ये, अब मैं यहाँ पर एक स्ट्रेस डिप्रेशन वाले पार्ट को भी उठाना चाहूंगी, जिसके लिए आपको ऐसे बैठना पड़ेगा। जो यहाँ पर मैं वो उठा रही हूँ कि चिंता, तनाव, इन सब चीजों में आप घिरे हुए हैं, ऐसा लगता है कि दवाई खाकर ही मुझे, जिसे आप स्लीपिंग पिल्स खाकर आप सोते हैं तो आपको लगता है वो दवाई खा के नींद आएगी, दवाई खा के मुझे सब कुछ अच्छा सा लगने लगेगा।
हम्म। बिल्कुल।
तो मैं यहाँ पर आप आपको इस योगा डे पर यह भी बताऊंगी कि इसके लिए आपको कहीं भटकने की जरूरत नहीं है। जो आपका मन है, आपको सिर्फ जिसे कहते हैं ना मेडिटेशन कहा जाता है, लेकिन उससे पहले अगर आप जो ये ओम, आप ये 2000 जिस हम सदी में चल रहे हैं ना, और जो पहले की सदी थी वो सच में उसमें कुछ बात थी जो आने वाला समय आपको बताएगा। ये ओम शब्द का जो म है, ओम जो म शब्द आप बोलेंगे और लंबा खींचेंगे ना, तो जो आपको ये गुंजन सा आपके सिर में होगा उसमें आपको राहत मिलेगी।
जी। हम्म।
और सच में आपकी सालों पुरानी दवाइयां, स्लीपिंग पिल्स, एंजाइटी, डिप्रेशन, आपको ये कुछ भी नहीं पकड़ेगा। आपको सिर्फ इस तरह अपना इस मुद्रा में बैठना है और लंबी सांस लेकर ये म शब्द, ये म शब्द, तो ये दिया हुआ जो आपको लगता तो ऐसा है कि हम ये नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप करेंगे ना तो आप संपूर्ण रूप में जाम जाएंगे। अरे मेरी दवाइयां कैसे छूट रही हैं। और कितनी देर करना है, 15 से 20 बार शुरू करना है। जिस तरह एक गोली खाकर नींद आ जाती है ना, ये गोली का ही काम करेगा और आप जवान भी रहेंगे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल मीनाक्षी जी। मीनाक्षी जी, अब तमाम दर्शकों को बताइए कि क्योंकि देखिए आजकल समस्या ये भी है कि बेली फैट है, मोटापा है, तो उसे कम करने के लिए कौन से योग अपनाने चाहिए?
आप चाहते हैं कि आपका ये बेली फैट, आपका पेट जो है, जो बेली आपकी बॉल की तरह बन रही है, वो सीधी फ्लैट हो जाए।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा अपने अनाज पे कंट्रोल, बंद नहीं, कंट्रोल, फास्ट फूड को कंट्रोल, अपने, ये मैं अगर जवानों की बात करूं तो अपने आप शरीर को चलाना, फिजिकल एक्टिविटी, ऑफिस काम, आप सब कुछ कर रहे हो, सब कर रहे हो, अपने जॉब, अपने हर दिन, सारे दिन में सब कुछ कर रहे हो, अगर उसमें से निकालकर अपने लिए वॉक का 10 मिनट का समय निकालें और सिर्फ जितना मैंने आपको बताया ये करे तो आप, और अपने खाने की आदत जो एक अच्छी बताई आपको, सूरज ढलता जाए, आपका खाना कम होता जाए, तो आप कुछ ही दिनों में अपने अंदर बदलाव देखने लगेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल मीनाक्षी जी। मीनाक्षी जी, अब तमाम दर्शक जो कार्यक्रम देख रहे हैं उनको बताइए कि योग करने से फायदे तो हैं ही और सावधानियां जो आपने जिक्र किया है, इसके अलावा क्या-क्या संदेश आप देना चाहती हो कि आज योगा डे है?
मैं मीनाक्षी आप सबको इस योग दिवस पर ये बात बताऊंगी, जो मैं अपने साथ चलने वाली महिलाओं को, पुरुषों को, सबको भी बताती हूँ। आज ही सुबह की मेरी बात है कि इस धरती पर जिसने जन्म लिया है ना, उसे अपने लिए एक घंटे का समय निकालना जरूरी है।
हम्म। बिल्कुल।
समय रहते संभल जाओ, उम्र कम है। जब समय बीत जाएगा, जिनका बीत चुका है, जो उम्र के उस पड़ाव में चले गए हैं, वो आपको ये समझाते हैं ना कि आप अपनी जवानी में ऐसा करो। तो योग से ये सीखो, जिसका ये तन नहीं है ना, जिसका ये शरीर साथ नहीं देता, जो डॉक्टर्स के पास बीमारियों में दुखी है, परेशान है, जो अपने शरीर का नहीं है वो किसी का नहीं हो सकता। दूसरों पर डिपेंड रहना पड़ेगा एक समय में। अभी आप जवान हो, अभी आपको लगता है नहीं हमें इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन वो समय क्यों आए और आए बिना, तो आप आज ही संभल जाओ, अभी संभल जाओ, पहले समय निकालो। सुनने से, देखने से सिर्फ आपको मोटिवेशन मिलता है, आप शुरू करोगे ना तो वो पावर आपके अंदर ही है। तो मेरा आप सबको मैसेज ये है, कि आप सब अपने लिए पूरे दिन में एक घंटा सोच कर चले, निकाले 40 मिनट, क्योंकि वो 20 मिनट आपका इधर से उधर, वो 40 मिनट आपके जीवन को पूरी तरह बदल देंगे।
हम्म। बिल्कुल।
और अगर आपने खुद को बदल लिया तो आप अपने परिवार को, अपने बच्चों को, अपने घर वालों को, और शायद आप भगवान ने आपको इतना बनाया है, इस लायक बनाया है, तो इस समाज को भी संभालोगे। लेकिन शुरुआत सबसे पहले आपकी होगी, आपके शरीर से होगी। इस शरीर को स्वस्थ रहने के लिए खुद को समय दो, खुद को कुछ समय दो, वो निकलो, घर में करो, करो, अपने आप को तनाव से मुक्त रहो, चिंताओं से मुक्त रखो, खुश रहो, खुश रहो और खुशियां बांटो और स्वस्थ रहो।
बिल्कुल बिल्कुल मीनाक्षी जी, अब अंत में तमाम दर्शकों को बता दीजिए, क्योंकि आपने सूर्य नमस्कार से शुरू किया था, तो अंत में आप कौन सा योग बताना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
मैं लास्ट में अब आपको बस इतना ही कहना चाहूंगी कि अभी मैंने आपको जैसे बोला कि आप ओम का एक उच्चारण करना शुरू करें।
हम्म।
मैं आए दिन देखती हूँ अपने साथ जुड़ी लोगों को कि वो इस स्ट्रेस के पार्ट को संभाल नहीं पा रहे हैं, डिप्रेशन को संभाल नहीं पा रहे हैं, बुढ़ापे में आकर, उस उम्र में आकर अपने शरीर के दर्द में मुझे ये बोलते हैं कि मैम सिर्फ शरीर का दर्द ठीक करवा दो, कम उम्र के वो बोलते हैं मोटापा कम करवा दो।
हम्म। हम्म।
तो लास्ट में जो मुझे सबसे ज्यादा दिल को जो एक ठेस पहुंचती है, वो कभी ऐसा लगता है जो खुद में भटक गए हैं उनसे नहीं कुछ हो पा रहा, तो आपको योग में पूरे दिन में जो मैंने आपको कराया, सूर्य नमस्कार, कपालभाति, अनुलोम विलोम, उज्जयी, मंडूकासन, ये सब कराने के बाद आपने सिर्फ और सिर्फ ये ओम का उच्चारण और एक ये भ्रामरी प्राणायाम, ताकि ये जो आपका दिमाग, आपका जो ये सारा हिस्सा है ना, ये ठीक रहेगा।
हम्म।
जैसे कहते हैं पेट हल्का तो सारा शरीर हल्का, उस तरह आप दिमाग को भी तो हल्का करना है।
बिल्कुल। हम्म।
मोटापा, बीमारियों से अलावा भी तो आप इस, इसमें जीवन में बहुत सारी चीजें लेकर घूम रहे हो ना, बहुत चिंताओं को लेकर घूम रहे हो, जिसके कारण आप बहुत दुखी हो, तो उसके लिए आपको ये भ्रामरी प्राणायाम करना है।
हम्म।
पहले मैं आपको करके दिखाती हूँ, आप देखो, फिर मैं उसे एक्सप्लेन भी साथ साथ भी कर रही हूँ और बाद में भी आपको बताती हूँ।
बिल्कुल।
लंबी सांस ली, यहाँ मैं पहले एक बार आपको समझाना चाहूंगी, फिर मैंने अंगूठे से कानों को बंद करूंगी, दोनों उंगलियां ऐसे आंखों पर, एक माथे पर और एक नीचे। उसके बाद मैं भंवरे की ऐसा वो जो ओम का म शब्द था ना, मैं वही बोलूंगी। उससे मेरे माथे में जो आवाज, जो गुंजन होगा, उसके बाद आप अपने आप जब आंखें खोलेंगे ना, तो ऐसे जैसे नई सुबह होती है ना, आपके जीवन की भी नई सुबह सी आपको लगेगी।
हम्म।
तो आप मेरे साथ शुरू करो, लंबी सांस लो,
हम्म।
फिर से।
इसके बाद दोनों हाथों को इस तरह, और आपको बस उस भगवान के आगे हाथ जोड़ने हैं कि आपको इसी तरह स्वस्थ बनाए, ज्ञान दे, अंधकार से दूर करे और आपको बहुत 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 खुश रखे। अपने लिए समय निकालो, अपने आप को जीवन दो, दूसरों पर निर्भर मत रहो।
बिल्कुल।
सब आप ऐसे हो कि आज खुद के लिए, परिवार के लिए और फिर इस समाज के लिए आगे बढ़कर आओ।
बिल्कुल मीनाक्षी जी, आप स्टूडियो में आई और आपने तमाम दर्शकों को बताया कि योग के फायदे क्या हैं, योग के लाभ क्या हैं। और देखिए तमाम दर्शक हमारा कार्यक्रम जो देख रहे हैं और उनके लिए आपने बताया कि योग करने से पहले सावधानियां कौन सी बरतनी चाहिए। बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपना बेशकीमती वक्त हमें देने के लिए बहुत शुक्रिया।
Thank you.
तो फिलहाल इसी के साथ इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देखते रहिए Haryana News. नमस्कार।